Hello Friends, Good Evening, All of You, I am Devi Singh Sir, आज फिर एक नई वीडियो के साथ Child Development and Pedagogy, बाल विकास एवं सिक्षा सास्त्र की सीरीज के साथ, आपको पता है Friends, यहां हम First Division कराते हैं, और वीडियो जो आपका हुता है, वो Maximum 10, 15, 18 मिनट्स का होता है, सो, सवासो Questions के आसपास यहां Questions आपके होते हैं, और इस सीरीज में ऐसे Questions को हमने लिया है, जो या तो पिछली परिक्षाओं में आ चुके हैं, या अब कोई परिक्षा होगी Teachers से समन्दत, तो वो परिक्षा में इनके आने के पूरे पूरे चां तो एक साइड से आपको कोई भी एपिसोड ना छोड़ते हुए, सभी को करना है, और अपनी फियर नॉट्बुक बनाना चाहो तो बना सकते हो, नहीं तो आप इनको मेरे डिस्क्रिप्शन लिंक से भी प्राप्त कर सकते हो, चलते हैं Intelligence, आज हमारे Question रहेंगे बुद्धी बुद्धी पराधारित, देखते हैं, पहला Question, पहला Question है आपका, गार्डनर के बहु बुद्धी सद्दान के अनुसार वहे कारक्त, जो व्यक्ति के आतमबोध हेतू, सरवादक योगदान देगा, वहे हो सकता है, अन्ते व्यक्तिक कारक्त, अब चलते हैं हम, नेक्स्ट क कक्षा में कुछ बच्चे, अपनी कक्षा में कुछ बच्चे, जो गलतियों करते हैं, इस परिष्थिती में, आपके विसलेशन के अनुसार, इन में से कौन सा कथन सरवादक अप्युक्त है, ये है आपका, डी, ये रहेगा आपका, बच्चे, बच्चों ने अपनी अभी तक संकल्पनात्मक सपष्टा प्राप्त नहीं की है, तथा आपको अपनी सिक्षन विधी का परचिंतन करने की आवशिक्ता है, फिर मा आपको रिपीट करा देता हूं इस क्वेश्चन को, देखिए, आपकी कक्षा में कुछ का आपने विसलेशन के अनुसार, इन में से कौन सा कथन सरवादिक अप्योक्त है, तो ये कथन आपका डी रहेगा, और इसमें बच्चों ने अभी तक संकल्पनात्मत सपष्टा प्राप्त नहीं की है, तथा आपको अपनी सिक्षन विधी पर चिंतन करने की आवशिक्ता है, नेक्स्ट क्वेश्टन है, आपका देखते हैं, बहुत आत्विक से दांत किस ने दिया, थोरंडाइक ने, वे बालक जो अपनी आईू से एक दरजा नीचे के बालक के लिए बनाए गए कायर्य को अच्छी तरह समझ नहीं पाते हैं, उन बालकों को किस रेनी में रखा जाएगा, पिशड़े बालक, वे बालक जन्हें अध्यापक के प्रियासों एवं अभी प्रेरना के माध्यम से सामयन बालक किस रेनी में लाए जा सकता है, पिशड़े बालक, किस ने कहा कि बुद्धी सीखने की योगता है, बैकिंग हमने, गेरिट ने बुद्धी के कितन से दंद, तीन खंड से दंद, उप्युक्त सभीस का अंसर होगा, वस्तुओं के संग्रहिन का काल है, साथ से ग्यारे वर्स, बालक में एमूर्थ चिंतन का विकास हो जाता है, ग्यारे से पंदरे, वर्स के बीच, बुद्धी के पिर्तिदर सिद्दांत का पिर्तिपादक है, थामसन, ए साब्दिक सामुइक परिक्षन है, आर्मी बीटा परिक्षन, नेक्स्ट क्वेस्टन पर अब हम चलते हैं, यह हमारा एक बालक की बु लाब्धी 85 हैं, तो वह बालक मंद बुद्धी होगा, बुध्धी का पदानु किर्मिक सिद्दांत का निर्मान किसने किया, बर्ट वे बर्ननने, बुद्धी की तिरविमिय सरचना, किस मनो वे ज्यनिक ने, पिर्ति पादित की, गिलफॉर्ड ने, नेमन मेंसे गिलफॉर नहीं है मूल्यंकन बुद्धी लावदी का प्रियोग का उप्योग सब्पर्थम किसने किया टर्मन ने नेक्स्ट केस्टन है आपका बुद्धी का बहुकारक बहुतत्व किसने पृतिपादिफ किया यह आपका थौरणडायक अलफर्ड बिने किस देश के नवासी थे फ्रा थौरणडायक ने नेक्स्ट केस्ट पर हम चलते हैं किस मनुवग्यानिक ने सपीयर मेन के सामान्य कारक का खंडन किया है थौरणडायक ने बुद्धी के तिरतत्व सिद्दाउनत में सपीयर मेन ने तीसरा तत्व जोड़ा समूततु बुद्धी का वे भाजन किन वेज्ञानिकों ने किया थोरंडाइक वे गेरिट ने वेक्ति अनोखे कारे करता है जिससे समाज में उसकी पेहचान बनती है यह बुद्धी का कौन सा कारक है विशिष्ट कारक है यह इंजिनियर अपने कारेल्य में बैठकर किसी मकान का प्रारूप बनाता है बुद्धी के किस परकार के माध्यम से सत्थानिक बुद्धी एमूर्थ विचारों के विश्चे में सोचने की योगता ही बुद्धी है यह कथन है टर्मन का नेक्स्ट है आपका एमूर्थ बुद्धी में किनका प्रयोग अधिक किया जाता है सभी का सब्धों का अंकों का प्रतीकों का उप्योगत سब्धी एमूर्थ विचारों के बारे में सोचने की योगता है कथन है टर्मन का गिल्फोर्ड का बुद्धी संबंदी सिद्धान्त है तिरायामी हीरो के लिए हम खुदाई करते हैं वे स्वारन को सुद्ध रखते हैं किन्तु प्रतिवा का हम नास कर रहे हैं यह कतने के एन दत का नेक्स्ट क्वेश्टन है आपका एक पांच वर्सिय बालक एक पांच वर्सिय बालक कि बुद्धी परिक्सा के आधार पर मानसिक आयू आठ वर्सिद हुई तो वह बालक किस वर्ग माएगा अतिप पिर्खर बुद्धी में बालक राम को बगीचे में ले जाकर हरियाली से परिचित करवाया जाता है राम को विद्याले में हरियाली पर नवंद लिखने को कहा जाता है यहां बुद्धी का कौन सा परिकार कहर करेगा एमूर्थ वर्वाव नेक्स्ट क्वेश्टन है आपका बुद्धी के कौन से परिकार को मिर्दुल बुद्धी कहा जाता है साव देख सूक्सम समिस्याओं को जिंतन मनन द्वारा हल करने का कायर हैं किस बुद्धी का है ऐस्ती आउद्धी समय के उति बुद्धी का मुर्थ भुद्धी को इस नाम से भी जानते हैं यह आपका गत्यात्मक। यांतरिक बुद्धी उप्योग दोनों आएंगे यह ए और भी आगे चलते हैं व्यक्ति के निरने लेने तर्क करने तथा उप्योगी अनुप्योगी का चैन करने की योगता है बुद्धी निमन में ऐसे बुद्धी की विशिष्टा नहीं है लेंग के आदार पर बुद्धी में पूर्ण प्रिशन यह आपके लिए हम लेकर के आए हैं देखिए हर क्वेशन किसी ना किसी पर इकसा में जरूर आया हुआ है बारह वर्सी है विद्धी विद्धी सोहन की बुद्धी 75 लावदी है उसकी मानसिक आयू बुद्धी क्या होगी नो टर्मन के अनुसार पिलिक्त मेंसे कौनसा गिलफोर्ड के तरविमिये वुद्धी सिद्धानत के विश्य वस्तु आयाम का घटक नहीं है पिरनाली मानसिका आयू की अवधार्ना को विकशित किया था बिनेने नमिनमेंसे कौनसा समवेगांतमक वुद्धी का तत्व नहीं है उद्ध मी सामर् नेक्स्ट क्वेश्टन है हमारा बुद्धी लबदी सम्पिडते है विकास किया तर्मन ने सामाय ने तथा विस्च्ट कारक सिद्दानतों को प्रतिपादन किया है सपियर में नेक्स्ट क्वेश्टन पर अब हम चलते हैं ये है हमारा जिन बालकों की बुद्धी लावदी सत्तर से कम होती है साधारनता है उन्हें मानसिक न्यूनता गिरसित की स्रेनी में रखते हैं व्या व्या हरेक बुद्धी को कहा जाता है मूर्त बुद्धी बुद्धी की तरायामी सिद्धान्त का नुसार बुद्धी के कारक की संख्या है ये है आपकी एक सो बीस नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना निमन में से गिल फोर्ड ने कौन सा बुद्धी का सिद्धान्द का पिर्थिपादन किया बुद्धी सरचन सिद्धान्द निमन में से बुद्धी का बहुखंड सिद्धान्द पिर्थिपादन किया थौर्णडाइक थोड़न डाइक का बुद्धी सिद्दान्त संबंदी सिद्दान्त बहु तत्व का सिद्दान्त है बुद्धी के समुकारक तत्व सिद्दान्त का पिरनेता थरस्टन है नेक्स्ट है आपका पुर्स इस्त्रियों के अपेक सा ज्यादा बुद्धिमान होते हैं यह का थन लेंगे पूर्वा ग्रह को पिरदर्सित करता है एक बालक की आयू 12 वर्ष है बिने का बुद्धी परिक्सान करने पर वे 15 वर्ष के सामें बालक के समान अंक प्राप्त कर सका उसका सही बुद्धी लवदी का किस विकल्ब में दी गई है 125 क्या होता है मान से कायू बटे में वास्ते को आयू गुना में 100 करके इसका सौलूसन इसने कर दिया है तो आपका 125 आच उका है इससे आगे हम चलते हैं एक बालक जिसकी बुद्धी लावदी 105 है उसे वर्ष किया जाएगा सामान ने बुद्धी में ऐस आवदिक बुद्धी परिक्सानों का प्रिय जैसे भी जैसे अधिक प्रिगति कर सके उस तरह से अनुप्रेशित करेंगे यह इसका आंसर होगा बुद्धी लावदी का सूतर जो अभी में बता रहा था मान से कायू बटे में वास्ति कायू आईगी इसकी मल्टिप्लाई वाई हंड्रेड बहुत इंपोर्टेंट क्व दाता है ठर्मन जड़ बुद्धी वाले बालकों की बुद्धी लफदी कितने होती है सतर से कम नमलिक्त में से कौन सा कथन सत्य है इन कथनों में से जो कथन सत्य है वहे है बुद्धी का लिंग के साथ संबंद नहीं है एक ग्यारे वर्षिय बालक जिसकी मान से कायू दस है किस रेनी में आएगा ओसत बुद्धी में एक सोले वर्षिय किसूर कि मान से कायू पंदरे वर्ष है वे किस रेनी में आएगा ओसत विभिन वेग्यानिकों ने बच्चों की बुद्धी लफदी के आधार पर उनको भिन भिन स्रेनी संवर्ग की संग्या दी है नीचे इ अनुक्रम समुद दिये गए हैं इनमें ठीक वे सही अनुक्रम समुद का चैन कीजिए ये है आपका बी जड़ बुद्धी मंद बुद्धी स्रेष्ट उच बुद्धी पृतिवासाली अधिकांस वेक्तियों की बुद्धी ओसत होती है बहुत कम लोग पृतिवासंपन होते हैं और बहुत कम वेक्ति मंद बुद्धी के होते हैं ये कफन है फिर्थिस्तापित शिद्धानतों पर आधारत है बुद्धी के वित्रण के सिद्धानतों पर ये कफन आधारत है एक्यू इवन आईक्यू उधारन है मानक पिर्दत के नेक्ष्ट है आपका निमिन में से कौन सा कथन बुद्धी के बारे में सत्य नहीं है यह सत्याई एवं एपरिवर तंसील ताकि विसेशता है नेक्ष्ट चलते हैं एक बारे वर्षिय बालक की मान से कायू दसवर्ष है वे किस रेनी में आएगा मंद बुद्धी में निमिन में से कौन बुद्धी परिक्षनों के दुरुप्यों का संकेत देता है बुद्धी लावदी को लेवल बालकों पर लगाकर अध्यापक अपनी एको सलता को छिपाते हैं नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका, जीरो से पच्चीस बुद्धी लावदी को क्या कहते हैं, जड़ बुद्धी, जड़ बालक, गिल फोर्ड के बुद्धी संबंदी माडल में निमन में से कौन सा आयाम नहीं है, विसिश्टत्व, बुद्धी के बहुकारक सिद्धान्त के पुद्धी लावदी कितनी होती है, असी से नब्बे के बीच, जड़ बालकों की बुद्धी लावदी होती है, पचीस से कम, गिल फोर्ड के बुद्धी संबंदी सिद्धान्त हैं, तिर आयामी सिद्धान्त, नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका, अब धारनाओं का पास मुख्य रूप से संबंदित है, बौद्धिक विकास से, मानसिक रूप से विकलांग से निमलेखित में से कौन संबंदित नहीं है, ऐसा माजिक कायरिया, नेक्स्ट है आपका, बुद्धी के दीकारक सिद्धान्त का पिर्थिपादन किसने किया, ये है आपका सिपिय पिर्मेन, बुद्धी मता का सिद्धान, बुद्धी मता का संबंद किस से है, उप्युक्त सभी से, केंद्रिय चिंतन से, बहु आयामी चिंतन से, सर्जनात्मक्ता से, नेक्स्ट क्वेश्टन है आपका, विशिष्ट बालक का संबंद होता है, बुद्धी से, निमिन में स से किसका निश्चय केवाल अनुवान सिक्ता के आधार पर होता है बुद्धी के आधार पर भावात्मक बुद्धी का परिवासिक सब्द देने वाले विद्वान है डेनियाल गोलमेन नेक्स्ट है आपका 86 भावात्मक बुद्धी का प्रवक प्रिसंग है उप्रोक्त सभी अपने स्वेम की भावनाओं को जानना अपने भावों को वियवस्थित करना तूसरों की भावनाओं को पेंचानना उप्रोक्त सभी एक सिक्षार्ती की बुद्धी लावदी का ग्यान एक सिक्षक के लिए उफ्योगी है क्योंकि सिक्षन कायरे को सफल यह उन प्रभावी बनाने में नेक्स्ट क्वेशन है आपका बुद्धी लावदांग के आधार पर विभिन समूहों में विद्यारतियों का वरगी करन उनकी स्वय गरीमा को बढ़ाता है और उनकी सेक्षिनिक निस्पादन को बढ़ाता है ये इसका जो 88 क्वेशन है इसका होगा D दोनों जगे बढ़ाता है नेक्स्ट क्वेशन है आपका सारीरिक गतिक बुद्धी रखने वाले बच्चे की अंतिम अवस्ता नमिलिक्त में से कौन सी हो सकती है सल्य चिकित सक बहुविद बुद्धी सिद्धान्त के अनुसार सभी प्रकार के पसुओं खनेजों और पेड़ पौदों को पेंचा और वर्गी करत करने की योगता प्राकरतिक बुद्धी कहलाती है नेक्स्ट है आपका गिलफोर्ड के बुद्धी संबंदी माडल में कुल कोस्ट हैं कितने दिये हुए हैं 120 कोस्ट खाल स्थान की जगह पर आ जाएगा सामाजिक भी सामाजिक के अतिरिक्त बुद्धी के नमिलिक्त पक्सों को सिटरन बार्ग ने तिरतंतर सिद्धान्त में सम्मोदित किया है नेक्स्ट कोईशन है आपका हावर्ड गार्डनर का बुद्धी का सिद्धान्त पिरतियेक वैक्ती की विलक्षन योगताओं को पर बल देता है इसका आंसर आएगा सी किसी दस वर्ष है वै कहलाएगा प्रतिवासाली नेक्स चलते हैं जो बुद्धी सिद्धान्त बुद्धी में समलित मानसिक प्रक्रियाओं जैसे परागटक और बुद्धी द्वारा लिये जा सकने वाले विविद रूपों जैसे सरजनातमक बुद्धी को सामिल करता है वह है सटरन बार का बुद्धी मता का तिरतत्व सिद्धान्त बुद्धी वैसे तत्व है जो सब मानसिक योगताओं में सामाने रूप से समलित रहता है परिभासा इस सतावदी की सबसे महतपूर मनोवग्यानिक खोज का पिर्थिश ठापन करती है यह कथन किसका है यह कथन है आपका रेक्स वैर नाइट का नेक्स्ट क्वेश्टन है आपका नेमलिक्स को समेलित कीजिए इसको जब समेलित हम करेंगे एक तात्व सिद्धान्त बिने ने दिया बहुतात्व सिद्धान्त थोरन डाइक ने तर आयामी सिद्धान्त गिलफोर्ड और समुतात्व सिद्धान्त आपका थरश्टन ने दिया इस तरीके से इसका सिद्धांत ये दिया है लान कर लीजीए फिर मैं आपको बता देता हूँ एक तत्व सिद्धांत जो है वह आपका दिया है एक तत्व सिद्धांत बिने ने बहुतात्व थोर्णडाइक ने समूता तो से दान्त थरश्टन से तिरा आयामी से दान्त गिलफोर्डन Presence चलते हैं नेक्स्क्ट कुएस्टन पर चलिए नेक्स्ट कुएस्टन है आपका अंतर व्यगतिक बुद्धी से तात्रीय है विभिन व्यगतियों को समझने का कोंसल बुद्धी लावदी के सम्मंद में क्या सकते है कालानुकर्मिक आयू से व्यतकर्मी सम्मंद बुद्धी लावदी के सम्मंद में क्या सकते है कालानुकर्मिक आयू से व्यतकर्मी सम्मंद नेक्स्ट है इसका इसका अंसर तो सी था नेक्स्ट कोईशन पर चलते हैं बुद्धी का तरल मौजग माडल किसने दिया? कैटल ने चैस तता कार्ड को निमिन में से किसमे वर्गी किर्थ किया जा सकता है? बौद्धिक खेल में नेक्स्ट कोईशन है आपका निमिल्लिकित में से कौन सा किरिया निस्पादन पिरकार के बुद्धी परिक्षन का उधारन नहीं है? इसका अंसर है सरल गनित समिश्याओं को हल करना एक वालक जिसकी बुद्धी लावदी 125 है किस वर्ग में आएगा? उच पिरकार नेक्स्ट क्वेशन है एक वेक्ती जो विभिन समवेगों की पेंचानता था मैसूस करने और समवेगों पर नियंतरन की उच्छ योगता रखता है उच्छ होगा इक्यू पर नेक्स्ट क्वेशन हम चलते हैं अब आता है हमारा एक बालक जिसकी द्रिस्य संसार का सुद्दता से प्रत्यक्सीद करने की छमता अधिक है वे उच्छ होगा सथानिक बुद्धी पर बुद्धी के क्रियांत्मक परिक्षन उप्योगी हैं सभी के लिए बालकों के लिए निरक्षरों के लिए गूंगे और बैरों के लिए नेक्स्ट कुश्टन है आपका एक दस वर्ष का बालक जो उन पदों पर सफल रहा है जिन पर अधीकान्स छे वर्ष ये बालक सफल होते हैं कि मानसिक आयू मानी जाएगी छे वर्ष नेक्स्ट है आपका नमिलिक्त में से कौन सा बुद्धी का सिद्धान्थ संग्यानात्मक पिरक्रिया पर आधारत है गिल फोल्ड तरायामी सिद्धान्थ बुद्धी के सूचना प्रक्रम उपागम का वर्नन किस ने किया सटर्न बर्ग ने नेक्स्ट क्वेश्टन है आपका सपियर मेन के अनुसार सभी संग्यानात्मक कायरियों में सामिल मानसिक उर्जाया छमता को क्या नाम दिया गया है जी कारक नेक्स्ट है गार्ड नर की अनुसार अन्य वैक्तियों की मनोदसा स्वेभावों अभी प्रेरनाओं और इच्छाओं को समझ कर उसमें विवेदन करने की योगता कहलाती है अंतर वैक्तिक बुद्धी नेक्स्ट है आपका चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्टन पर बुद्धी का कौन सा प्रकार गार्ड नर द्वारा नहीं सोजाया गया सांसकर्तिक एमूर्थ बुद्धी किसी वैक्ति की मदद करती है समिस्यां सुल जाने में एक सफाल इंटीर डेजाइनर में किस तरह की बु प्रवल सीलता होती है इसका अंसर है आपका एमूर्थ बुद्धी होती है उसमें बुद्धी का तिर आयामी माडल का प्रतिपादन किस ने किया गिलफोर्ड ने नेक्स्ट क्वेश्टन है आपका गार्डनर ने बुद्धी के कितने प्रकार बताए हैं गार्डनर ने बु सनाई उतंतों की मांत्रा पर निर्वर करती है बुद्धी की मांत्रा से दांत से संबने दियाकतन किसका है थौरंडाइक का नेक्स्ट क्वेस्टन पर हम चलते हैं बच्चों हे तु वैसलर बुद्धी मापनी के किस परीक्षन में संख्याओं को बढ़ते क्रम में इसका अंसर होगा अंक विस्तार गिलफोर्ड के अनुसार निमन में से बुद्धी का आयाम नहीं है संग्यान बुद्धी का वेज्ञानिक मापन सर पर्थम किस ने प्रारम किया बिने ने गार्डनर के बहु बुद्धी के सिद्दान के अनुसार वेकारक जो वेक्ती के आ मोहिक ऐसा आप देक बुद्धी परिक्षन है यह आपका आर्मी बीटा टेस्ट हम सभी अपने बुद्धी प्रेरना अविरूची आदी के संदर्म में भिन्न होते हैं यह सिद्धांत संबंदित है व्यक्तिक भिन्नता से नेक्स्ट है आपका इन में से कौन सा तिर तंत्रिय सिद्धांत में व्या व्याहारिक बुद्धी का अभिप्राय नहीं है इसकांसर असी केवल अपने विश्य में व्याहारिक रूप से विचार करना नरर्थक सब्द नर्मान सरपर्थम किस ने किया एविंग हासले नेक्स्ट है आपका बुद्धी का के श्रोत है अनुवान सोले वर्स की आईू में बुद्धी के अंतरगात सामान्यता योगता का कारक कौन से मनोवज्यानिक ने बताया है सपीर मेंने नेक्स्ट क्येस्टन है आपका सामान्यय व्यक्ति की बुद्धी लवज़ी होती है सो गोल में समबंदित हैं सामवेग गुद्धी से बहुष सिद्धान्त को वैद नहीं माना जा सकता क्योंकि क्यों वैद नहीं माना जा सकता क्योंकि विभिन परिक्षनों के अभाब में भिन बुद्धियों का मापन संभव नहीं है इसका डी आंसर होगा नेक्स्ट कोईस्ट अपना ये एक बालक की मानसिक आयू 14, वास्तिक आयू 11 वर्ष है, तो उसकी बुद्धिलवदी क्या होगी, तो मानसिक आयू, बटे में वास्तिक आयू, गुना में 100 करके, यह आपका आजाएगा, 127, बुद्धिलवदी ग्यात करने का सूत्र है, इसका सूत्र होगा आपको पता बुद्धि लवदी का बुद्धि लवदी वरावर मान से काई बटे में जीवन की वास्ति काई मल्टिप्लाई वाई अंड्रेड यह आपका इसका अंसर हो जाएगा सी कक्षच है के बच्चे का ओसत आई क्यू होगा सौ बुद्धि का तिर आयामी सिद्धान्त है गिलफोर्डगा बुद्धि सतर के मापक को सही रूप से में निर्मान किया गया है टर्मन ने नेक्स्ट है आपका बुद्धि के विश्य में आधूने का अवधारना है नवीन परिश्थितियों के पिर्ति समायुजन का गुन नेक्स्ट क्वेस्टन है बैटरी निश्पादन परिक्षन में रचे गए हैं भाटिया नेक्स्ट है बहुवादी बुद्धि ज्यान को अ पिर्तियों के बुद्धि परिक्षन के लिए क्या उप्योगत समझते हैं क्रियात्मक बुद्धि परिक्षन इसका अंसर होगा नेक्स्ट एक अध्यापक के लिए बुद्धि परिक्षन की उप्योगता क्या है इसका अंसर है अध्यापन एवं विश्य परिक्षन में इस से आधार बनाया जा सकता है नेक्स्ट क्वेस्टन पर हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेस्टन हमारा बुद्धी के सम्मंद में निमिन में से कौन सा कथन सही नहीं है ये है आपका बुद्धी की लंबवत बुद्धी जीवन परियंत होती है कलपना का सिक्षा में क्या सथान है सि नेक्स्ट क्वेस्टन है हमारा चलते हैं विभिन स्रेनी के मंदित बालकों को दर्साई गई सही ओसत बुद्धी का चैन कीजिए पिछला बालक असी से निन्यन में सम्वे गांतमक बुद्धी बुद्धी लावदी से अधिक महतपूर्ण क्यों उस तक के लेखक हैं डैनियल गोलमेन नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका एक बालक जिसकी मानसिक आयू बारे वर्स तथा काल अनक कुर्मिक आयू दस वर्स है उसकी बुद्धी लावदी होगी एक सो बीस एक सो बीस नेक्स्ट क्वेस्टन पर चलते हैं नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका निमिन में से किन मनुवेग्यानिकों ने समवेगा उत्मक बुद्धी पर काम किया ये हैं हावर्ड गार्डनर, डैनियल, गोलमेन, जान डीवी मेयर वे पीटर साल्वे, उप्रोक्त सभी ने किया था नेक्स्ट क्वेस्टन है आपका बुद्धी इन चार सब्दों में चिन्नेत है ग्यान आविस्कार निर्देश आलोचना, ये कथन किस मनुवेग्यानिक का है अल्फरिड बने, समवेगा उत्मक बुद्धी को लोग प्रिय बनाने का स्रे किसे जाता है डैनियल, गोलमेन को जाता है नेक्स्ट क्वेश्टन है आपका, किसी समुदाय में आसानी से समंद बनाने वे समायजित होने की छमता कहलाती है समवेगिक, सामवेगिक बुद्धी, परिवार बच्चों को निमिन परकार से सिक्षा देता है, अनौपचारिक रूप से नेक्स्ट है, गिलफोर्ड द्वारा, पिर्तिपादित, बुद्धीकता रचना माडल में कितने तत्मों को समलित किया गया है, 120 तत्मों को समलित किया गया है, गिलफोर्ड के द्वारा फ्रेंड्स, ये हमारा फास्ट रूपीजन था, आज का वीडियो हमारा फिनिस हो चुका है, चाइल्ड डवलप्मेंट एंड पेड़ागोजी का बालवका से उन सिक्षा सास्त्र, ये वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो आपको अच्छा लगा हो, तो आप इसे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और आपने सभी फ्रेंड्स को बताना, कि एक चैनल ऐसा भी है, जो एक साइड से सभी क्वेस्टन को ले करके चलता है, उसके बाद में फिर हम आपको डेटेल में, पूरा पेड़ागोजी, चाइल्ड डवलप्मेंट और एक वार इस सीरीज को खतम करने के बाद, थेंक यू